हमारे यहाँ महिलाओं का स्थान जीवन में क्या है? Swami Vivekananda कहते कि भारत में महिला यानी माता है, पश्चिम में महिला यानी पत्नी है, पुरुष की संगिनी है, पुरुष की आवश्यकताओं को पूर्ण करने वाली, इसलिए उसका निर्माण हुआ है। हमारे यहाँ वो सबका सृजन करने वाली जगदम्बा है, वो माता है। हमारे परिवारों में बहुएं आती है, बहुओं का मान पहले नहीं रहता, पहले पति की माता यानी सास का मान रहता है। वो बहू जब माता बन जाती है तो उसका भी एक मान तैयार होता है और बढ़ते जाता है। पाश्चात्य घरों में पत्नी आती है, उसका मान होता है। इसमें अच्छा बुरा नहीं कह रहा हूं मैं, ये वहां की पद्धति है, हमारी अलग पद्धति है। और इसलिए वहां कोई महिला आई तो चार लोगों में उसके सुंदरता की स्तुति करना, इसमें कोई अशिष्टता नहीं मानी जाती। ऐसा किया जाए तो वो महिला धन्यवाद करती है, thank you कहती है। हमारे यहाँ केवल पुरुष है तो भी इस प्रकार किसी महिला के बारे में बात करना यह अभद्रता मानी जाती है। पति भी चार लोगों में अपनी पत्नी को बुलाना है तो बच्चे की मां के नाम से बुलाता है। ये हमारी संस्कृति का विशेष है। मातृवत परदारेषु परद्रव्येषु लोष्ठवत, परद्रव्येषु लोष्ठवत, जो अपना नहीं है वो नहीं लेना, अपने पास नहीं है तो भी दूसरों के धन पर, साधन पर नजर नहीं रखना। हाँ, अपने को चाहिए तो अपने परिश्रम से कमाओ। परद्रव्येषु लोष्ठवत। संत पति पत्नी थे गुजरात, नाम मैं भूल गया, लेकिन प्रसिद्ध। तो उनकी कहानी बताते, तो पति पत्नी खेत में जा रहे, तो पत्नी को सामने एक चमकती हुई चीज रास्ते में धूल में दिखाई दी, इसलिए उसने पति को कहा वो क्या है, चमकता है? तो पति ने कहा कि चमकती वस्तु पर तुम्हारी नजर कैसे गई, दृष्टि कैसे गई? हम तो विरक्त लोग हैं, संत है, वो पड़ी है, वो सोने की मुद्रा है, लेकिन तुम्हारी दृष्टि कैसे गई? तो पत्नी जाके उस पर मिट्टी डालने लगी। तो बोले धूल डालने से क्या होगा, देख तो लिया तुमने। तो पत्नी हंस के पति को कहती है कि कैसे संत हो आप, मैं धूल पर धूल डाल रही हूं, आप समझ रहे हैं कि मैं किसी धन पर धूल डाल रही हूं। तो इस सोने की मुद्रा को आप धन मान रहे हैं क्या? ये तो धूल है, उस पर मैं धूल डाल रही हूं।